बावा बागेश्वर की परम भक्त और बावा बागेश्वर को प्राण नात कहने वाली शिवरंजिनी तिवारी को जान का खत्रा है और ऐसा दावा किया है पंडोकर सरकार ने दरसल पंडोकर सरकार ने एक परचा निकाला जुसमें शिवरंजिनी पर प्राण घातक हमला होने का दावा किया गया है बतादी कि शीवरंजुनी तिवारी में कोई साधक गुंडा या शिवरंजिनी पर हमला कर सकता है बताया जा रहा है कि पिछले कई दिनों से शिवरंजिनी को धमकी मिल रही है कथा वाचक पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को लेकर भजनगाई का शिवरंजिनी तिवारी काफी चर्चा में रही शिवरंजिनी तिवारी उत्राखंड तब ही से वो मीडिया की सुर्खियों में आ गई शिवरंजनी तिवारी MBBS की छात्रा है भजन गाईका के तौर पर भी जानी जाती है शिवरंजनी तिवारी के पिता पंडित बैजना तिवारी ने बताया कि उनके परिवार का संबन्ध मधिप्रदेश के सिवनी में जन में ब्रहमलीन जगत गुरू स्वामी स्वरूपा नंसरस्वती महराज से जुड़ा हुआ है उन्होंने बताया कि उनका पैत्रक गाव चंदोरी कला दिधोरी है जो सिवनी में पढ़ता है हाला कि शिवरंजनी तिवारी का परिवार पिछले 25 सालों से हरिद्वार में ही रहता है शिवरंजनी तिवारी के पिता बैजनात तिवारी ने बताया कि उन्होंने नाकपुर के बी आर इंस्टिटूट से इंजिनियरिंग की पढ़ाई की है वह एक बाई कमपनी में महा प्रबंधक के पत पर कारिर रथे लेकिन पाँच साल पहले उन्होंने पत से इस्तिफा दे दिया था इसके बाद अब वह अपनी बेटी शिवरंजनी के साथ भजन कारिक्रमों के आयोजनों में सहायता करते हैं शिवरंजनी की माता कैंसर दवाओं की विशेशग्य है वह वर्तमान में अमेरिका के सेंट फ्रांसिस में एक नीजी कमपनी में विभाग प्रमुक के पत पर कारिर रथ है आप सभी लोगों को याद होगा मैंने हाल ही में एक वीडियो रिलीज किया था और जिस्टे मैंने लिखा था कि और एक मैंने सिध्धान पे दिया था कि स्थ्रियों को व्यासमन से कथा करने का को यदिकार नहीं सो व्यासमन से कथा करने का को यदिकार नहीं सो व्यासमन से Namurai Brahmani dhe Tazi ch voices व्यासाय-Vishnu रूपाई बढूताय क्लियर है, क्यों पाक्दानी कहीं को अगर पुपते है क्लिकार और अगर होता तो लिखा हूता व्यासाय-Devi रूपाय या व्यासाय-Lakṣmi रूपाय जबसे मैंने वीडियो जारी किया कि तो उसके बाद तर जितनी अम्मा जी थी दी दी ती सूश्री यह सकते ressollol इन सब लोगा पून खौन हो यह एक कौन मंमजी है और मेरी फोटो रही है hatsey conduct कोई मुझे गाजियां डेरा है अब तो हध हो गयी है मुझे धंकी बरे call आने लगे कोई कहता है अब देख लो बस तुम कुछी दिन की महमान हो एक कह रहा है देख लेना बागया कि होता क्या है तुम्हारे साथ में यह वो फलाना यह सब तो भाई आखिर मैंने गलत कहे क्या दिया और अभी मैं हाली में जवत्पु से लॉट रही थी तो मैं रस्ते से पंडो क कर द्राम चली है जैसे में वहां गई तो मेरे परंपुजी गुर्दीव जी पंडो कर द्राम सरकार जी ने पहले से ही मेरा पर्चा बना के रखा हुआ था और उसमें पता है क्या लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि अभी जोने 2025 आने वाला है तो 15 जनवरी 2025 से 27 पंडों पर द्राम सरकार ने लिख के दिया है और मुझे धंकी भरे कॉल्स भी आ रहे हैं यह सब है तो मैं जब आऊ हुआ है तो मेरे लिए भग बड़ी चिंता का विशह है है और मैं जाके उपी के हमारे उखी मंत्री जी मान शीयोग्या दुतनाच जैसे भी जाके मिलू मुझे क्या लगता है कि इन सब नोगों से मेरी प्रसिद्धी ने देखी नहीं जा एक चुदी इनको क्या लग रहा है कि मैं खुद भावत कथा छोड़ दिया और फिर आके बोड रही है तो देखो मैंने भी गल्ती करी मैं अपनी गल्ती एक्सेट कर रही हूं लेकिन जैस तो अब यहां देख रहे हैं दीदी जी की डेटे चार-चार महिने तक पैठ है एक दिन भी खाली नहीं है तो भाई ये रजिस्वला आपका भूग है और आप रजिस्वला होते भी आपने कथा करती याद रखिएगा मैं इस भोली-भाली जंता को एक पात बताना चाहते ह लों को जागरूप करना चाहरी इस वीडियो कि मार्धियं से जब तक ये रजिस्वला बंद करके पाता करते रहेंगी व्यासमंच से जब तक आप लोग इन रिद्सवला को कथा करते वेंगे और आप सभी लोग इसे कथा करवाते रहेंगे यह दिया महापाप लहीं रुकाना तो याद रखना भटो सनातन धर्म को पतन के हो जाने से कोई भी भी नियुक सकता जरातन धर्म का पतन तो निश्चित ही है और उसमें एक मुख्य कारण ये खुद रडिस्वला होगा जो कथा सुना रही है और जो महापाप की आप सभी लोग को भागिदारी बना रही है ये खुद उसका एक मुख्य कारण है अचा एक बात बताओं एक पत्रकार होगा है मुझे एक वीडियो दिखा रहे थे उसमें डेवी जी बोल रही है मुझे को टार्गिट करके कह रही है जब ते कथा बिखने लगी मंडी में क्या अंतर रहा अव्यास और ठीके तो मैं तो वो शदुमी बोलोगा अग्यामरा तो यह सब आप गुबल के मुझे कह रही है जब भी न आप देखना जो सत्रो होते अक्षा दौपयर के होते तीन से छे के तो जो देवी जी होती होगा पर गाना करती है जूला तो जूले, जूला तो जूले, जूले मोरी राधा, जूले मोरी राधा, जूला तो जूले, जूला तो जूले दिन में तो ये राधा नानी कनेयाजी को जूला जूलाएंगी और रात में सयम सेठों के साथ में जूला जूलाएंगी तो आड़े क्यों हुरे हैं, और बाद में फिर टार्गेट कर रहे हैं जब से कता विकने के मंडी में क्या अंदध 묻 आ है। यह सब गलत है और यह मैं इसका बिल्कुल विरोध करती हूँ जब से मैं इसका विरोध कर रही हूँ तभी से यह सब लोग खुब ऐसे खौल गई है पुरी और खुंदस में आ गई है और धंगी बरे कॉल करनी यह है पुरी अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें